Hello friends, welcome to crazy GK trick. Daily current affairs session में आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। आज है तारीख 23 जुलाई 2022 और आज से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होगी उसे मैं आपके लिए डिस्कस करने वाला हूं। मैंने इस सेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट और सिलेक्टिव करंट अफेयर लिए हैं जो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत जरूरी है, तो पूरे सेशन को बहुत ही ध्यान से मन लगा करके सुनिएगा। दोस्तों, यदि आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप Root Application से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों, आपको स्टडी मटेरियल में जाना है, फ्री स्टडी मटेरियल में जाना है, वहां पर आपको Daily Current Affairs मिल जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा आपको डेली आपको टेस्ट भी देना है, यानी सुबह पढ़ना है और शाम को अपना क्विज भी देना है। रात को 10 बजे हमारे Root Application, हमारे टेलीग्राम पर डेली आपको क्विज मिल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये बात याद रखिएगा, दुनिया क्या सोचती है अगर आप ये सोचेंगे तो वो नहीं कर पाएंगे जो दुनिया नहीं कर पाई। दोस्तों, अपने ऊपर विश्वास रखिए, आत्मविश्वास को हमेशा ऊंचा रखिए और बस अपने कदमों को आगे बढ़ाते रहिए। एक ना एक दिन आपको वो सब कुछ मिल जाएगा जिसके बारे में आपने सोचा है। दोस्तों, कहते हैं ना, सुनो सबकी लेकिन करो अपनी समझ की। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो देखिए, पहला प्रश्न ये रहा, हाल ही में सिक्सटी एट अड़सठवें नेशनल फिल्म अवार्ड्स की घोषणा हो गई है। तो दोस्तों, बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है अजय देवगन जी को और सूर्या को। अजय देवगन जी को तानाजी मूवी के लिए और सूर्या जो हैं सोराराई पोटरू के लिए इन्हें क्या मिला है? बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। दोस्तों, इसकी घोषणा कब हुई है? अड़सठवें नेशनल फिल्म अवार्ड की घोषणा 22 जुलाई 2022 को हुई है। इसमें तानाजी the unsung warrior के लिए अजय देवगन, जैसा कि मैंने आपको बता दिया, और साउथ स्टार सूर्या को सोराराई पोटरू के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। ये पुरस्कार 2020 के लिए दिए गए। दोस्तों देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं एक इंपॉर्टेंट जानकारी, सूर्या की जो सोराराई पोटरू है इसे ऑल टाइम एंटरटेनिंग फिल्म का भी अवार्ड मिला है। बेस्ट हिंदी फिल्म है तुलसीदास जूनियर। देखिए फ्रेंड्स, आइए और भी विनर्स के नाम के बारे में जान लेते हैं जो आने वाले एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो बेस्ट पॉपुलर फिल्म है तानाजी, बेस्ट फीचर फिल्म है सोराराई पोटरू, नेक्स्ट है बेस्ट एक्ट्रेस, तो बेस्ट एक्ट्रेस चुनी गई हैं अपर्णा बाल मुरली सोराराई पोटरू के लिए। नेक्स्ट है बेस्ट गीतकार मनोज मुंतशीर, दोस्तों सायना के लिए इन्हें बेस्ट गीतकार घोषित किया गया है। Best book on cinema the longest kiss, Kishwar Desai इसके लेखक हैं दोस्तों।
मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट है मध्य प्रदेश और बेस्ट तेलुगु फिल्म है कलर फोटो। इन सभी विनर्स के नाम याद रखिएगा, आपसे पूछे जा सकते हैं आने वाले एग्जाम्स में। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न। तो दूसरा इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के सामने आने वाला है। हाल ही में मारियो द्रागी, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। ये किस देश के प्रधानमंत्री हैं? Mario Draghi is the prime minister of which country who has resigned from his post. तो दोस्तों ये इटली के प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने अभी अपने पद से इस्तीफा दिया है। दोस्तों इटली के प्रधानमंत्री इन्होंने कब इस्तीफा दिया है? 21 जुलाई 2022 को इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया है। दोस्तों द्रागी की बात करें तो फरवरी 2021 से इन्होंने यूनिटी सरकार का रिप्रेजेंटेशन किया है। देखिए फ्रेंड्स, आइए समझते हैं क्या कारण है, क्या रीजन है कि इन्हें अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। दोस्तों द्रागी की एक गठबंधन की सरकार है, एक एलियंस है जो टूट गई है। इनके तीन मुख्य सहयोगियों ने विश्वास मत में भाग लेने से इनकार कर दिया है, इसलिए इन्होंने अपना विश्वास मत खो दिया है, इसलिए इन्हें इस्तीफा देना पड़ रहा है। देखिए फ्रेंड्स, भारत में भी ऐसा ही होता है, अगर प्रधानमंत्री अपने सांसदों का बहुमत खो दे तो उसे अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। यहाँ पे बात हमने इटली की की है, तो आइए देखते हैं इटली की लोकेशन कहाँ पर है वर्ल्ड मैप पर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर है इटली, ये आप देख पा रहे हैं रेड मार्क पर ये इटली है। इटली किस महाद्वीप में आता है? तो इटली यूरोप महाद्वीप में आता है, यूरोप कॉन्टिनेंट में आता है। इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है रोम। इसके प्रेसिडेंट का नाम क्या है? सर्जियो मैटरेला। क्या नाम है प्रेसिडेंट का? सर्जियो मैटरेला। दोस्तों इटली किस महाद्वीप में आता है? जैसा कि मैंने आपको बताया, ये यूरोप कॉन्टिनेंट में आता है और दक्षिण में स्थित एक देश है, साउथ में है यूरोप में। देखिए फ्रेंड्स, इसकी जो मुख्य भूमि है ये पेनिसुलर है। पेनिसुलर का मतलब क्या होता है? प्रायद्वीपी, यानी इसका जो तीन साइड से एरिया है पानी से घिरा हुआ है, इसीलिए इसे प्रायद्वीपी हिस्सा कहा जाता है। दोस्तों इटली के उत्तर में आल्प्स पर्वतमाला है। इटली के नॉर्थ में आपको कौन सी पर्वतमाला दिखने को मिलेगी? आल्प्स पर्वतमाला। इसमें फ्रांस है, ठीक है, स्विट्जरलैंड है, यहाँ पर देखिए इसके पड़ोसी देश, ऑस्ट्रिया है, इसके बाद यहाँ पर देखिए स्लोवेनिया। ये सारे जो देश हैं सीमा बनाते हैं इटली के साथ। दोस्तों इटली के बारे में आप जान लेते हैं कि इटली में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट रिवर बहती है। तो इटली में इंपॉर्टेंट रिवर है पो और दूसरी है टाइबर। पो रिवर को क्या कहा जाता है? इटली की गंगा भी कहा जाता है। रोम जो है फ्रेंड्स, रोम जो इटली की कैपिटल है, किस नदी के किनारे है? टाइबर नदी के किनारे है रोम। दोस्तों इटली जो है यूनान के बाद यूरोप का दूसरा सबसे प्राचीनतम राष्ट्र है। चलिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं थर्ड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो थर्ड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आप सभी के सामने रहा। हाल ही में ओकला के स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स में जून 2022 में भारत की रैंक क्या है? What is the rank of India in Ookla's speed test global index June 2022? तो दोस्तों भारत की रैंक है 118। पहले भारत 115 स्थान पर था, ये तीन नीचे फिसल गया, तीन रैंक नीचे फिसल गया है भारत। दोस्तों भारत में जो मोबाइल की औसत स्पीड है वो बहुत ही कम है और भारत 118वें स्थान पर पहुंच गया है।
दोस्तों, मई महीने में भारत 115वें स्थान पर था, जून में पहुंच गए 118वें स्थान पर। देखिए फ्रेंड्स, भारत की जो मोबाइल डाउनलोड स्पीड दर्ज की गई है ये है 14 Mbps, 14 megabytes पर सेकेंड। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि सबसे पहले स्थान पर कौन सा देश है, तो सबसे पहले स्थान पर है नॉर्वे। नॉर्वे जो है overall global average mobile speed के लिए नंबर वन स्थान पर बना हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, नॉर्वे में जो एवरेज स्पीड है 126.96 Mbps। वही दूसरे स्थान पर है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स UAE। UAE में जो डाउनलोड स्पीड है वो है 120.37 और थर्ड प्लेस पर है बुल्गारिया। थर्ड प्लेस पे कौन सा देश है? बुल्गारिया है। यहाँ पर स्पीड है 110.61 मेगाबाइट पर सेकेंड। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं चौथा महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चौथा महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के सामने रहा, हाल ही में स्वनिर्भर नारी योजना इसे किस राज्य में शुरू किया गया है? In which state Swanirbhar Nari scheme has been launched? तो दोस्तों कहां पे किया गया है? असम राज्य में इसकी शुरुआत की गई। कहां पर की गई है? असम राज्य में। दोस्तों असम के प्रेजेंट में मुख्यमंत्री कौन है, चीफ मिनिस्टर कौन है? इनका नाम है हिमंत बिस्वा शर्मा। इन्होंने ये बताया है कि स्वनिर्भर नारी जो है इसमें क्या किया जाएगा? स्वदेशी बुनकरों को सशक्त बनाया जाएगा और जो वस्त्र है हथकरघा विरासत है, यानी जो हाथ से बनी हुई चीजें हैं, जो हैंडलूम है, इनके प्रोडक्शन को सुनिश्चित करने के लिए एक ये योजना, एक स्कीम है। दोस्तों राज्य इसमें क्या करेगी, राज्य सरकार का क्या योगदान होगा? इस योजना के तहत एक वेब पोर्टल के माध्यम से सीधे स्वदेशी बुनकरों से हथकरघा हैंडलूम वस्तुओं को खरीदा जाएगा, राज्य सरकार इसे खरीदेगी। यह योजना क्या करेगी? राज्य में हैंडलूम और जो वस्त्रों की हेरिटेज है, विरासत है, उसे संरक्षित करने में मदद प्रदान करेगी। यहाँ पे बात हमने योजनाओं की की है, तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट योजना जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, आइए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे श्रेष्ठ योजना की। तो श्रेष्ठ योजना को हाल ही में किसने लॉन्च किया है? केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री, क्या नाम है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। इन्होंने श्रेष्ठ योजना का शुभारंभ किया है। इसके तहत क्या किया जाएगा? आवासीय शिक्षा प्रदान की जाएगी। सेकेंड है friends, PM care for children scheme. PM care for children scheme जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण ऐसे बच्चे जिन्होंने अपने माता पिता को खो दिया है, इसके तहत पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन योजना का लाभ दिया जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, आइए थर्ड स्कीम की तरफ चलते हैं। तो थर्ड स्कीम है मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना। ये किसके द्वारा शुरू की गई? दिल्ली सरकार के थ्रू। दिल्ली सरकार मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर योजना के तहत फ्री या फिर मुफ्त सीवर कनेक्शन प्रदान करेगी। चौथी है कौशल्या मातृत्व योजना। ये छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा शुरू की गई है। इसके तहत क्या किया जाएगा? सुरक्षित मातृत्व के लिए कौशल्या मातृत्व योजना की शुरुआत की गई है। देखिए फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको दे दूं, डाउनलोड कीजिए Root Application. यहाँ पर आपको मिलेगा लाइव बैचेस। बहुत सारे विषयों के आपको लाइव बैचेस मिलेंगे, बहुत सारे कोर्सेस आने वाले हैं, बहुत सारे टीचर आने वाले हैं जहाँ पर आपको वो लाइव पढ़ाएंगे।
अभी प्रेजेंट में यहाँ पर कौन-कौन से बैच चल रहे हैं? साइंस स्पेशल बैच जो कि मेरे द्वारा चलाया जा रहा है, history special batch, arithmetic special batch by Nishit sir, polity special batch by Pankaj sir. तो ये सारे स्पेशल बैचेस चल रहे हैं। आपको लाइव एनरोल करना है Root Application पर। यदि आपको इन सभी बैचेस को ज्वाइन करना है तो आप Root Application को डाउनलोड कीजिए, वहाँ पर आपको ये सारे बैचेस मिलेंगे। बहुत सारे अमेजिंग कोर्सेज आने वाले हैं, अपने बैचेस के लिए एनरोल करें। दोस्तों, कौशल्या मातृत्व योजना क्यों शुरू की गई है, तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? बेटियों को लेकर के जो नकारात्मक सोच है, जो नेगेटिविटी है, उसे दूर करना इसका प्रमुख लक्ष्य है। इस योजना के तहत, इस योजना के माध्यम से क्या होगा, द्वितीय बेटी पर यानी दूसरी बेटी के जन्म पर बेटी की माता को पांच हजार रुपए की राशि प्रदान की जाएगी, जिसके माध्यम से बेटी के पालन पोषण एवं शिक्षा में मदद प्राप्त होगी। यह योजना बेटियों के भविष्य को सुधारने में कारगर साबित होगी। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं फिफ्थ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो फिफ्थ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स ये रहा, हाल ही में विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया गया? When is world brain day observed? तो हर साल 22 जुलाई को मनाया जाता है विश्व मस्तिष्क दिवस। अब आइए समझते हैं क्यों मनाया जाता है, तो इसका उद्देश्य क्या है। दोस्तों, 22 जुलाई को मल्टीपल स्क्लेरोसिस, इसके बारे में लोगों को जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व मस्तिष्क दिवस मनाया जाता है। थीम क्या है friends? Brain health for all. अब आप सोच रहे होंगे कि मल्टीपल स्क्लेरोसिस होता क्या है, तो मैं आपको समझाता हूं। दोस्तों, मल्टीपल स्क्लेरोसिस जो है एक प्रकार का ऑटो इम्यून सिस्टम का विकार है जो हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है। यह एक ऐसी बीमारी है जिसमें प्रतिरक्षा प्रणाली नसों के सुरक्षात्मक कवच को खा जाती है, जिसमें नस को क्षति पहुंचती है, जो मस्तिष्क और शरीर के बीच में जो संचार है, कम्युनिकेशन है, उसके बीच में बाधा उत्पन्न हो जाती है। मल्टीपल स्क्लेरोसिस के सिम्टम्स क्या है, मैं आपको समझाता हूं। संतुलन में कमी, अस्थिरता, बोलने में असुविधा, ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई, शारीरिक अंगों में कमजोरी, देखने में असुविधा, ये सारे सिम्टम्स हैं मल्टीपल स्क्लेरोसिस के। दोस्तों, इस दिवस की स्थापना किसके द्वारा की गई है? वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ न्यूरोलॉजी के द्वारा। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? लंदन, यूनाइटेड किंगडम में। दोस्तों, इसकी स्थापना हुई है 1957 में। प्रेजेंट में वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ न्यूरोलॉजी के अध्यक्ष कौन है? प्रोफेसर वोल्फगैंग ग्रिसोल्ड। दोस्तों, यहाँ पे लिखा न्यूरोलॉजी। न्यूरोलॉजी का मतलब क्या होता है? मस्तिष्क का अध्ययन कहलाता है न्यूरोलॉजी। हमारे मस्तिष्क का औसत भार कितना होता है? 1400 ग्राम होता है। कितना ग्राम होता है? 1400 ग्राम होता है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो मस्तिष्क होता है, हमारा जो ब्रेन होता है, इसके तीन भाग होते हैं। पहला होता है फोर ब्रेन यानी अग्र मस्तिष्क, दूसरा होता है मध्य ब्रेन यानी मध्य मस्तिष्क, और तीसरा होता है पश्च मस्तिष्क जिसे हम हिंड ब्रेन बोलते हैं। मध्य मस्तिष्क को हम मिड ब्रेन कहते हैं।
दोस्तों, हमारी जो चतुराई बुद्धिमत्ता का केंद्र होता है वो अग्र मस्तिष्क में होता है, यानी सेरेब्रम में होता है। इसे हम प्रमस्तिष्क भी कहते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने दिवस की बात की है तो मैं आपको दिवस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्रश्न बताने वाला हूँ। लेकिन फ्रेंड्स, हम आज डिस्कस करेंगे हेल्थ से रिलेटेड दिवस के बारे में, स्वास्थ्य संबंधी दिवस के बारे में। वर्ल्ड कैंसर डे हर साल 4 फरवरी को मनाया जाता है। देखिए नेक्स्ट है 21 मार्च को मनाया जाता है विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस। विश्व क्षय रोग दिवस यानी वर्ल्ड टीबी डे हर साल 24 मार्च को मनाया जाता है। विश्व हीमोफीलिया दिवस, हीमोफीलिया कैसी बीमारी है? इसमें रक्त का थक्का नहीं जमता, ब्लीडिंग लगातार होती है, 17 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व मलेरिया दिवस तो दोस्तों 25 अप्रैल को मनाया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे विश्व hepatitis day. World hepatitis day हर साल 28 जुलाई को मनाया जाता है। विश्व अल्जाइमर दिवस यानी विश्व अल्जाइमर दिवस जिसे हम कहते हैं, सितंबर 21 को मनाया जाता है। वर्ल्ड रेबीज डे 28 सितंबर को। विश्व निमोनिया दिवस मनाया जाता है 12 नवंबर को। विश्व मधुमेह दिवस हर साल 14 नवंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड एड्स डे कब मनाया जाता है? 1 दिसंबर को। ये सारे इंपॉर्टेंट हेल्थ से रिलेटेड दिवस हैं, इन सभी को आप याद रखिएगा, आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत जरूरी है। दोस्तों, आज की सबसे पहली नॉलेज फैक्ट्री आपके सामने आने वाली है। आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं important brand ambassadors in India. तो देखिए, पॉलिसी बाजार के ब्रांड एम्बेसडर है वीरेंद्र सहवाग जी, सिस्का एलईडी बेवकूफ डॉट कॉम राजकुमार राव इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। फोन पे के ब्रांड एम्बेसडर आमिर खान है। ITM group of institution Kidambi Srikanth इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। पंकज त्रिपाठी हैं बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर। अतुल्य भारत के ब्रांड एम्बेसडर हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। अतुल्य भारत के बाद हम बात करेंगे तनिष्का आनंद की, जो कि यूएन कोविड नाइन्टीन ग्रुप की ब्रांड एम्बेसडर हैं। नेक्स्ट है Whirlpool, skin care brand Joy, Dabur, इन तीनों की ब्रांड एम्बेसडर है कृति सेनन। नेक्स्ट है सोनू सूद। तो सोनू सूद जो है एसर इंडिया, रेडमी इंडिया और गार्गो इंटरनेशनल के क्या है, ब्रांड एम्बेसडर हैं। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। हाल ही में ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? Who has become the director of ONGC Videsh limited? तो दोस्तों इनका नाम है राजर्षि गुप्ता। क्या नाम है? राजर्षि गुप्ता जो है ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के प्रबंध निदेशक बनाए गए हैं। दोस्तों राजश्री गुप्ता जो है ये किनका स्थान ले रहे हैं? आलोक गुप्ता का स्थान ले रहे हैं। राजश्री गुप्ता ने पदभार को संभाला है। दोस्तों ओएनजीसी का फुल फॉर्म क्या है? Oil and natural gas corporation. इसकी स्थापना कब हुई है? 1956 में इसकी स्थापना हुई है। यह एक महारत्न कंपनी है। इसके चेयरमैन कौन है? अलका मित्तल है। दोस्तों यहाँ पे हमने बात की नियुक्ति की, तो आइए फ्रेंड्स जानते हैं इंपॉर्टेंट नियुक्तियां जो हाल ही में हुई हैं और एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करेंगे भारत के पंद्रहवीं राष्ट्रपति, तो ये है द्रौपदी मुर्मू जी। भारत के फिफ्टींथ प्रेसिडेंट बनी है द्रौपदी मुर्मू जी।
हाल ही में जयंती प्रसाद आईबीबीआई के पूर्णकालिक सदस्य बनाए गए हैं। रतन इंडिया पावर के एमडी बनाए गए हैं ब्रजेश गुप्ता जी। हाल ही में यूपीएससी के सदस्य बनाए गए हैं राज शुक्ला। कमेंट बॉक्स में बताइए कि यूपीएससी में टोटल कितने मेंबर होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट है बीसीसीआई के लोकपाल यानी बीसीसीआई के एथिक्स ऑफिसर बनाए गए हैं पूर्व न्यायाधीश विनीत सरन। मनोज कुमार की बात करें तो खादी ग्राम उद्योग आयोग के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। हाल ही में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के नए सीईओ बनाए गए हैं आशीष कुमार चौहान जी। लास्ट में बात करेंगे भारत में बांग्लादेश के नए उच्चायुक्त, तो ये है मुस्तफिजुर रहमान। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं सेवेंथ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ सैफ अहमद को कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया गया, वे किस देश के हैं? तो दोस्तों इनका संबंध किस देश से है? इजिप्ट से है। किससे है? इजिप्ट से है। दोस्तों हाल ही के करंट अफेयर्स में मैंने आपको पढ़ाया था अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ से नरेंद्र बत्रा ने इस्तीफा दे दिया है। नरेंद्र बत्रा भारत देश के हैं और ये इन्होंने इस्तीफा दे दिया क्योंकि ये बहुत सारे करप्शन के चार्जेस में लिप्त थे, इसलिए इन्होंने इस्तीफा दिया है। दोस्तों इनके इस्तीफे के बाद मिस्र के सैफ अहमद को कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अब दोस्तों इनका नाम आप कैसे याद रख सकते हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, भारत में सैफ अली खान है, तो सैफ अली खान एक्टर हैं, लेकिन उनको हॉकी बहुत पसंद है। आप इस तरीके से रिलेट करेंगे तो आपके दिमाग में ये प्रिंट हो जाएगा। तो सैफ अली खान जो है हॉकी से रिलेटेड है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन है? सैफ अहमद। दोस्तों बत्रा ने एफआईएच अध्यक्ष पद से हाल ही में इस्तीफा दिया है। साथ में इन्होंने भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष के पद को भी छोड़ दिया है। दोस्तों यहाँ पे बात आ रही है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की, तो मैंने आपको कई बार इसके बारे में बताया, फिर से बता रहा हूँ ताकि आपको बार बार याद हो। रिवीजन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट के लाइफ में तीन आर होना चाहिए, रिवीजन, रिवीजन, रिवीजन। तो देखिए फ्रेंड्स, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन जो है 7 जनवरी 1924 को स्थापित हुआ। 7 जनवरी 1924 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लुसाने स्विट्जरलैंड में है। सीईओ कौन है? थियरी वेल। क्या नाम है इनका? थियरी वेल जो है प्रेजेंट में इसके सीईओ हैं। अब देखिए कार्यवाहक अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? सैफ अहमद जी बनाए गए हैं। दोस्तों अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से रहा, 21 जुलाई को प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के 5 साल पूरे हो गए हैं। इसे किस साल, इसे किस वर्ष लॉन्च किया गया था? तो दोस्तों 2017 में इस योजना को लॉन्च किया गया था। क्या नाम है इसका? प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। इसके 5 साल पूरे हो चुके हैं। यह योजना किसके लिए बनाई गई थी? वरिष्ठ नागरिकों के लिए, सीनियर सिटीजन्स के लिए ये योजना बनाई गई है। और सीनियर सिटीजन के लिए एक प्रकार की ये सोशल सिक्योरिटी स्कीम है, सामाजिक सुरक्षा योजना है। दोस्तों इसमें क्या होगा? खरीद मूल्य या फिर सदस्यता राशि पर एक सुनिश्चित रिटर्न के आधार पर एक सुनिश्चित न्यूनतम पेंशन देनी होगी सरकार को। दोस्तों आइए समझते हैं कि प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में क्या-क्या प्राप्त होगा। दोस्तों इसके तहत कोई भी वरिष्ठ नागरिक, कोई भी सीनियर सिटीजन 15 लाख रुपए तक का इन्वेस्ट कर सकता है।
निवेश की रकम के अनुसार वरिष्ठ नागरिकों को एक हजार रुपए से लेकर नौ हजार दो सौ पचास रुपए तक का मासिक पेंशन मिलता है। दोस्तों, यह एक प्रकार की पेंशन स्कीम है जिसके तहत मासिक पेंशन, मंथली पेंशन का लाभ लेने के लिए उनके निवेश पर 10 साल तक सालाना सात दशमलव चालीस फीसदी का ब्याज मिलता है। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना का संचालन भारतीय जीवन बीमा निगम एल आई सी के द्वारा किया जा रहा है। हालांकि ये जो स्कीम है भारत सरकार की है। इस योजना के तहत कोई भी सीनियर सिटीजन 15 लाख रुपए तक निवेश कर सकता है। अगर कोई भी व्यक्ति 60 साल का वरिष्ठ नागरिक एक हजार रुपए का मासिक पेंशन चाहता है तो उसे एक दशमलव बासठ लाख रुपए निवेश करने होंगे। इस स्कीम के तहत अधिकतम नौ हजार दो सौ पचास रुपए का पेंशन प्राप्त होगा। इसके लिए सीनियर सिटीजन को 15 लाख रुपए का इन्वेस्ट करना होगा। देखिए friends, next important current affair से रहा, शेख मोहम्मद सबा अल सलेम किस देश के प्रधानमंत्री हाल ही में नियुक्त किए गए हैं? तो दोस्तों ये कुवैत के हाल ही में प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं। दोस्तों कुवैत के अमीर शेख, इनका नाम है नवाब अल अहमद अल जबर अल सबा। इन्होंने शेख मोहम्मद सबा अल सलेम को नया प्राइम मिनिस्टर नियुक्त करने का फरमान जारी किया है। देखिए फ्रेंड्स, शेख मोहम्मद सबा अल सलेम ने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने शेख सबा अल खालिद अहमद अल सबा का स्थान लिया है। इनका जन्म कब हुआ? 1955 में। ये कुवैत के बारहवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं। शेख सबा अल सलेम अब सबा के चौथे बेटे हैं, जिन्होंने 1965 से लेकर 1977 तक कुवैत पे शासन किया है। यहाँ पे बात कुवैत की आ रही तो देखिए लोकेशन पर कुवैत कहाँ पर है। यहाँ पर देखिए ईरान है, ये इराक है, यहाँ पर देखिए आप ये है कुवैत, ये है सऊदी अरबिया। कुवैत के बारे में आइए इंपॉर्टेंट जानकारी को समझते हैं। कुवैत की कैपिटल है कुवैत सिटी। कुवैत की कैपिटल क्या है? कुवैत सिटी है। दोस्तों कुवैत जो है इसकी सीमा में उत्तर में सऊदी अरब है और उत्तर उत्तर पश्चिम में इराक से इसकी सीमा मिलती है। दोस्तों 1961 में ये यूके से स्वतंत्र हो गया और इस एरिया में अभूतपूर्व वृद्धि दर्ज की गई है। आज देश का करीबन 95% एक्सपोर्ट और 80% जो सरकारी राजस्व रेवेन्यू है तेल से बने उत्पाद से होता है। देखिए फ्रेंड्स, आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आप सभी के सामने रहा। पुस्तक द रेजिलिएंट एंटरप्रेन्योर के लेखक का क्या नाम है? Who is the author of the book the resilient entrepreneur? तो दोस्तों इनका नाम है धृति शाह। क्या नाम है इनका? धृति शाह। धृति शाह के द्वारा ये बुक लिखी गई है। इस पुस्तक को लॉन्च किया गया है। इसे सिंगापुर, भारत और अमेरिका के एंटरप्रेन्योर्स की प्रेजेंस में वैश्विक स्तर पर, ग्लोबल लेवल पर लॉन्च किया गया है। इस बुक में क्या बताया गया है फ्रेंड्स? इस पुस्तक में उन एंटरप्रेन्योर्स के इंटरव्यू के बारे में बताया है जिन्होंने जितनी भी प्रकार की चुनौतियों का सामना किया है। दोस्तों प्रेजेंट में बात करें धृति शाह की तो C to C organisation development limited में एसोसिएट डायरेक्टर के रूप में कार्य कर रही हैं। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं करंट अफेयर्स की रसमलाई यानी 2021 के इंपॉर्टेंट प्रश्नों को आइए डिस्कस करते हैं। तो पहला प्रश्न ये रहा, द मॉर्निंग कंसल्ट की सर्वे में दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता हाल ही में कौन चुने गए? नरेंद्र मोदी।
किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना की शुरुआत की गई दिल्ली में? वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 में पदक जीतने वाले सातवें भारतीय मुक्केबाज कौन बने हैं? आकाश कुमार। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस। दोस्तों, नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे 2022 कब मनाया गया? हर साल 7 नवंबर को मनाया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, 22 जुलाई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का अब हम रिवीजन करते हैं। भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति हाल ही में कौन बनी है? फिफ्टीन प्रेसिडेंट बनी है द्रौपदी मुर्मू जी। देखिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है, भारत का पहला 100 परसेंट लैंड लॉर्ड प्रमुख बंदरगाह कौन बन गया है? तो ये है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट। नेक्स्ट है, भारत के पहले मानव वाहक ड्रोन, क्या नाम इसका? वरुण। इसका हाल ही में इनॉग्रेशन कहां पर किया गया है? नई दिल्ली में। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में प्रमुख राज्यों में पहला स्थान किस राज्य ने प्राप्त किया? यह है कर्नाटक। हाल ही में आईबीबीआई के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में किसे नॉमिनेट किया गया है? जयंती प्रसाद जी को। सिक्स्थ इंपॉर्टेंट रिवीजन क्वेश्चन है रहा, फोर्ब्स रियल टाइम अरबपतियों की सूची में गौतम अडानी को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? चौथा। कमेंट बॉक्स पे बताइए कि फोर्ब्स रियल टाइम अरबपतियों की सूची में पहला स्थान किसको मिला है। नेक्स्ट है, वी लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस VLTD को इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम से जोड़ने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? हिमाचल प्रदेश। भारत ने चीतों को लाने के लिए किस देश के साथ हाल ही में समझौता किया है? नमीबिया के साथ। अजय परिदा जी का हाल ही में निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? ये जीव विज्ञानी थे। चलिए फ्रेंड्स, दसवां महत्वपूर्ण रिवीजन क्वेश्चन ये रहा, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज विनीत सरन किस संस्था के नैतिक अधिकारी और लोकपाल नियुक्त किए गए हैं? ये बीसीसीआई के हाल ही में क्या बनाए गए हैं? लोकपाल बनाए गए हैं। प्रश्न ये रहा फ्रेंड्स, स्वनिर्भर नारी योजना किस राज्य में हाल ही में शुरू किया गया है? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। डियर स्टूडेंट्स, ये था 22 जुलाई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने डेली करंट अफेयर्स में 23 जुलाई के करंट अफेयर्स को भी आपके लिए कवर किया। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस सेशन का टारगेट 4000 लाइक्स का है। कल आपने 3000 लाइक्स के टारगेट को पूरा किया है। दोस्तों फॉलो कीजिए क्रेजी जी के ट्रिक को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों इस 15 से 20 मिनट के सेशन में हम मोर देन 100 इन्फॉर्मेशन को कवर करते हैं, कम समय में ज़्यादा जानकारी को आपको प्रदान करते हैं। पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो don't forget to subscribe and press the bell icon button. Keep liking, keep sharing your channel Crazy GK Trick. Thank you friends.